नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंडित Dronacharya शास्त्री और आप देख रहे हैं मेरा अपना यूट्यूब चैनल धर्म संदेश। सदा की तरह आज भी हम नाड़ी परीक्षण के चौबीसवें भाग में पहुंच चुके हैं और अर्गल अर्गन पल्स के हिसाब से आज हम आ, kisi bhi vyakti के राइट हैंडmain जब आप अपने तीन उंगली को रखोगे तो index finger को सबसे ऊपर आपने कल स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में जानकारी प्राप्त किया था। आज हम deeply अंदर जाकर के आपके हार्ट में होने वाले विविध विकृतियों के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। तो जरा दिल थाम के बैठिए, कॉपी और कलम ले लीजिए। कैसे कैसे इन हार्ट में होने वाले कफ, पित्त और वायु से जो हार्ट में जो प्रॉब्लम क्रिएट करता है उसको हम कैसे अलग अलग तरीका से उसको डिवाइड करें, आपको बहुत आनंद आएगा। चलिए जरा नोट करते हुए चलिए। सबसे पहले हार्ट। इंसान के शरीर में भगवान ने विद्युत ऊर्जा को उत्पादन करने के लिए एक ब्रेन और दूसरा हार्ट, ये दो ही चीज दिया है। एक ब्रेन है जो मस्तिष्क की तमाम गतिविधियों को कंट्रोल करता है और दूसरा हार्ट है जो हमारे शरीर के निचले अंगों में होने वाली जो तमाम गतिविधियां हैं उसको कंट्रोल करता है, वहां पर गति देने का काम करता है। हार्ट में अवलंबक कफ रहता है, पित्त में साधक पित्त यहां निवास करता है, वायु में प्राण वायु यहां निवास करता है। और अगर हम धातु के बात करें तो यह रस वर्ग, रसवह स्रोतस यानी रस जहां से विचरण करे उसका मूल निवास स्थान या यहीं से होते हुए गुजरता है और कहीं कहीं रक्त वह स्रोतस भी इसी हार्ट से होते हुए निकलता है। वेदों में, पुराणों में हार्ट को, हमारे दिल को, हमारे हृदय को हमारे भगवान यानी जीवात्मा का निवास स्थान बताया है। भगवान आपके कहाँ रहते हैं? दिल में रहते हैं। दिल यानी हार्ट भगवान का यह निवास स्थान है। परम पुरुषोत्तम परमात्मा के निवास स्थान होने के वजह से कोई भी आदमी जब खुद के बारे में बताता है कि मैं हूं, तो वो मैं अहम अस्मि यानी मैं जो है परमात्मा का स्वरूप है। और जब वो मैं हूं बोलता है तो अपने हार्ट में और अपने तीन उंगली हाथ को रखता है, है ना, अपने दिल में हाथ रखता है, बोलता है कि भाई मैंने नहीं किया। वो आंख में नहीं, वो नाक में नहीं, वो मुंह में हाथ नहीं लगाता। नो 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 मैंने किया नहीं कह करके मुंह में वो थोड़ी हाथ लगाता है। अरे नहीं मैंने तो किया ही नहीं कह के वो अपने आंख में हाथ नहीं लगाता, वो अपने दिल में हाथ लगाता। कसम भगवान की, आपकी कसम मैंने कुछ नहीं किया। कहां हाथ लगाएगा? वो दिल में हाथ लगाता है। क्यों?
क्योंकि उसको लगता है कहीं ना कहीं, प्रकृति को भी लगता है कहीं ना कहीं जो जीवात्मा आपके दिल में बैठा है, कहीं ना कहीं वो आपको ऐसी प्रेरणा देता है कि मैं जो है वो दिल है, दिल में ही मैंपन निवास है। इसीलिए खुद को दिखाने के लिए, जताने के लिए, बताने के लिए कि मैं हूं, तो वो पैर में, नाखून में, घुटने में, सिर में हाथ नहीं रखता, बल्कि दिल में हाथ रखता है, क्योंकि आपका दिल, आपका हृदय जीवात्मा का निवास स्थान है।
इसीलिए कहते हैं ना कि भाई आपका, आप बड़े दिल दिलदार हो, आप बहुत बड़े दिल वाले आदमी हो। दिलबर, दिल जले तो दिल की बात यहाँ पर होती है कि कितना अच्छा दिलदार आदमी है, कितना अच्छा दिलदार आदमी है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि कोई आदमी, आहा यार आपका दिल बहुत अच्छा है, जब वो हाथ लगाएगा वो या तो उसके दिल में लगाएगा या वो दिल के जस्ट पीछे की ओर पीठ में लगाएगा, क्योंकि उसको लगता है कि दिल जो है, जो मैंपन जो है वो दिल में ही है, यानी उसके हार्ट में है। तो कहीं ना कहीं जीवात्मा जो ईश्वर का स्वरूप है वो उसके दिल में रहता है। इसीलिए दिल ही इंसान का प्रतीक है, इंसान के मैंपन का प्रतीक है।
यह बुद्धि का निवास स्थान है। जब कभी आपके मस्तिष्क में विकार उत्पन्न होता है तो वो उत्पन्न होने के लिए आपके कहीं ना कहीं दिल भी जिम्मेदार रहता है। यह साधक पित्त का स्थान है। साधक पित्त इंसान के बुद्धि को, मनोवाहिनी गतिविधियों को कंट्रोल करता है। तो कुल मिलाकर के हम ये समझ सकते हैं कि आपके मस्तिष्क और आपके दिल, इन दोनों का पति और पत्नी जैसे संबंध है, जो कभी एक दूसरे से बिछड़ते नहीं है। पति और पत्नी में तो वैसे डिवोर्स भी होता है, लेकिन ये दोनों के डिवोर्स मरने के टाइम में होगा, अदरवाइज नहीं। ब्रेन में दिक्कत आ जाए तो हार्ट में डेफिनेटली दिक्कत आएगा, और हार्ट में अगर दिक्कत आ जाए तो ब्रेन में निश्चित है कि दिक्कत आएगा। इसीलिए जो एपिलेप्सी के मरीज है, पागलपन के मरीज है, बुद्धि खराब होने वाली ओ सी डी के जो मरीज है, उनमें हार्ट का ही सबसे बड़ा भूमिका रहता है। साधक पित्त रसवह स्रोतस और प्राणवह मार्ग, प्राणवह स्रोतस, अवलंबक कफ, इनकी मिली भगी मिली भगत से ब्रेन में एक प्रकार का नेगेटिव प्रभाव हार्ट से जाता है। इसीलिए इसको समझना आपके लिए बहुत जरूरी है। अगर आप डॉक्टर हो, वैद्य हो, हकीम हो, या वैसे ही आयुर्वेद को आ, मानने वाले हो, समझना चाहते हो, साधारण लेवल पर ट्रीटमेंट देना चाहते हो, या गृहिणी हो, कुछ भी हो जो आयुर्वेद को मेरे से मेरे इस चीजों को आप समझ रहे हो, तो आपको समझना जरूरी है।
हार्ट और ब्रेन, इन दोनों को आपने अच्छी तरह से समझना है। अभी मैं जो चीज समझा रहा हूं उसे आपने ध्यान से समझना है। जब समझोगे तो किसी रोगी के शारीरिक स्थितियों को अनुमान लगाना आपके लिए कोई बड़ी मुश्किल नहीं है। वैसे अष्टविध परीक्षा होते हैं, आंख के कलर, स्किन का कलर, उसके मल, उसके मूत्र, उसके जीवा परीक्षा, स्पर्श परीक्षा, ये सारी चीजें होते हैं। लेकिन नाड़ी परीक्षा से भी आप एक तरह से बहुत बड़ा आकलन और अनुमान लगा सकते हैं कि इस आदमी का दिल कैसा होगा भला। तो आइए, इससे पहले जो हमने बताए थे कि kisi bhi vyakti के इंडेक्स फिंगर, जब उसके जब left handmain अपने तीन उंगली रखिए, index finger में ऊपर सुपरफिशियली आपको जब लगे कि भाई कोई दिक्कत है तो आपने स्मॉल इंटेस्टाइन में ध्यान देना है। उसके बाद थोड़ा नीचे जाओगे तो आपको लगा भाई यहां तो नॉर्मल पल्सेशन लगी नहीं रहा है, तो आपका ध्यान अब हार्ट की तरफ जानी चाहिए कि यार इसके हार्ट में क्या हो रहा है, जो पल्सेशन बहुत धीमी धीमी लग रहा है, विकृत अवस्था में इसका हार्ट महसूस हो रहा है। अब आपका जो अटेंशन है वो कफ, पित्त और वायु जो हार्ट में, जो अब मैं आपको थ्योरी देने जा रहा हूं, वहां आपने लगाना है। सबसे पहले हम बात करेंगे वायु। जब हार्ट में वायु का विकृत प्रभाव होगा, या अधिक वायु होगा या कम वायु होगा, तो दो मुख्य समस्या उस व्यक्ति में दिखेगा। पहले का नाम है tachycardia, tachycardia, दूसरे का नाम है sinus arrhythmia, sinus arrhythmia. ये दोनों ही उस व्यक्ति के हार्ट में होने वाली जो पल्सेशन है, यानी जिसे हम हार्ट बीट कह सकते हैं, पल्सेशन तो खैर नहीं कह सकते, जो हार्ट बीट है, जो धड़कन है, वो धड़कन यहां पर अगर अब एक व्यक्ति के जो दिल का धड़कन है वो कम से कम बहत्तर बार धड़कता है एक मिनट में। जो स्वस्थ पुरुष के जो हार्ट है वो एक मिनट में बहत्तर यानी बहत्तर बार धड़कता है। तो बहत्तर बार धड़के वो नॉर्मल है। लेकिन अगर इससे ज्यादा हो और यहां आपको पल्सेशन लग रहा है वायु वाले स्थान में, तो आप कह सकते भैया आपका tachycardia है।
ठीक है। और अगर उससे कम हो, बहत्तर से कम पल्सेशन लगे, बड़ी मरा मरा सा पल्सेशन लग रहा है और वायु वाले स्थान में लग रहा है, वायु कहां पर? ये वाला कोना, <clears throat> ये वायु का, ये पित्त का, ये कफ का। तो यहां पर धीरे धीरे वायु के वेग से यहां पर टच कर रहा है। यह भी देखना जरा किस वेग से लग रहा है, इसको भी मैं हर बार बताता हूं। वायु के वेग, सर्प गति ऐसे करके होगा। पित्त का स्पाइक ये और कफ का स्पाइक नीचे की ओर मंद मंद गति से नीचे की ओर मारता है। अगर इस कोने में वाइब्रेशन लग रहा है और सर्प गति आपको महसूस हो रहा है तो आप कह सकते हैं कि tachycardia. अगर बड़ा है तो tachycardia, अगर घटा हुआ है तो आप कह सकते हैं कि आपको साइनस एरिथमिया है। यदि हार्ट में वायु का नेगेटिव प्रॉब्लम होगा, वायु से विकृत अगर किसी का हार्ट है तो उस आदमी को depression होने का संभावना होता है। और अगर वहां वायु का प्रभाव है तो एंजाइटी भी होने का संभावना होता है। और यह जो एंजाइटी है यह वो जिम्मेदार है किसी भी आदमी के मानसिक विकृति को पहुंचाने के लिए। सबसे बड़ा जिम्मेवार कौन सा है? एंजाइटी। एंजाइटी जो है जिसमें रोगी को तेज एक प्रकार का बेचैनी, रात में सोते सोते पता नहीं क्या हो जाता है, बेचैनी सा उसमें आ जाता है, फिर वो खड़ा हो जाता है। एक प्रकार का नकारात्मक विचार निरंतर उसके दिमाग में आता रहता है, एक प्रकार का चिंता किसी चीज का और डर का आभास होता कुछ नहीं है, भय का आभास निरंतर बना रहता है। किसी किसी को मैंने देखा है एंजाइटी हो और यहां पर पल्सेशन लगे वायु वाले स्थान में, उस आदमी का हाथ कांपता है, हाथों में पसीना आता है। और कभी कभी अब इसके इलाज अगर न कर सकते उस आदमी को, इसे एंजाइटी के वजह से एपिलेप्सी भी देखा गया है। क्योंकि मैं इसीलिए जानता हूं कि मेरे पास एपिलेप्सी के पेशेंट आते हैं, तो यहां पल्सेशन को मैं उस पेशेंट को मैं विशेष करके देखता हूं। अगर एंजाइटी का प्रॉब्लम होगा तो मैं फिर इसको इसको यहां पर हम इसको अर्जुना रिष्ट या अर्जुन का चूर्ण या अर्जुन का एस्ट्रिक हम उस व्यक्ति को यहां पर देते हैं, ठीक है, उसमें अश्वगंधा आदि मिला करके, तो ये वायु के प्रभाव को वो कंट्रोल करता है। तो एंजाइटी वहां पर वायु के प्रभाव होने से होता है। चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं।
हार्ट में अगर वायु का प्रभाव होगा तो रोगी के शरीर में एक स्पेशल एक ऐसा प्रॉब्लम जिसको हम एक्स्ट्रासिस्टली कह करके जानते हैं, जहां पर उसका हार्ट बीट एक रिदम में जा रहा था और जाते चलते चलते बीच में अचानक से रुक जाता है और उसे रुकते ही उसको एक प्रकार का घबराहट, टेंशन सा कुछ दे देता है। उस वक्त उस व्यक्ति के शरीर में ऐसा कुछ होता है। ये कभी कभी होता है, है ना, ये भी एंजाइटी टाइप का ही है, बट यहां पर एक रिदम में हार्ट बीट चलते हुए बीच में थोड़ा सा गैप होता है, थोड़ा रुक जाता है। रुकने के बाद उसी वक्त उसको घबराहट जैसी स्थिति दे देता है, चिंता, कुछ चीज को सोचने लग जाता है, depression जैसी स्थिति में पहुंचते हुए फिर हार्ट बीट अपनी गति में चलता है, वो फिर ठीक हो जाता है। तो इसको एक्स्ट्रासिस्टली बोलते हैं। तो यह भी हार्ट में अगर वायु का प्रभाव हो तो होता है, और आप kisi bhi vyakti के जो पल्स है वो यहां से आप दे सकते हैं। किसी की उस व्यक्ति के जो लेफ्ट हैंड है, लेफ्ट हैंडmain जब आप index finger को जब आप आगे बढ़ाओगे तो deeply अंदर आपको वायु वाले स्थान में स्पाइक होगा। ठीक है जी, तो ये एक चीज हो गई। अब बात करते हैं कि अगर हार्ट में पित्त स्पाइक होगा, यानी सेंटर में अगर स्पाइक लगती है तो कौन कौन सा चीज होंगे। आप जानते हो पित्त एक प्रकार का गर्म प्रकृति, उष्ण प्रकृति वाला पित्त है। तो जाहिर सी बात है कि उस पित्त ने हार्ट में अपना स्वभाव दिखाना है। तो यह अंतरद शोथ, यानी कि उसके हार्ट के अंदर कहीं ना कहीं स्वेलिंग उत्पन्न कर देगा ये। तो दोस्तों दूसरे नंबर में आता है hypertension. hypertension भी आज के समय में गलत खान पीन, गलत आदतें, गलत व्यवहार, क्रोध अधिक करना, दिन भर मोबाइल, टीवी, इंटरनेट में बैठे रहने से आजकल लोगों को hypertension की शिकायत ज्यादा होने लगी। इसमें पेशेंट के जो ब्लड सर्कुलेशन धमनी में इतने तेज गति से जाता है, लगता है बिल्कुल नस ही फोड़ देगा। तो ये स्थिति hypertension का बन जाता है। तो ये एक सौ अस्सी ऊपर और नीचे एक सौ बीस तक हो जाता है कभी कभी। तो इसे बहुत ज्यादा घातक मानते हैं। तो hypertension हम पित्त स्पाइक से यहां पर हम देख सकते। और बाकी तो महत्वाकांक्षा उस आदमी में, किसी किसी आदमी में किसी चीज को पाने की जो जद्दोजहद है, है ना, वो बहुत ज्यादा दिखता है ऐसे ऐसे आदमी में जिसमें जिसके पित्त स्पाइक हो रही है यहां पर। उसमें प्रतियोगिताओं को जीतने की बड़ी चाहत होती है, वो बड़ा जिद्दी टाइप का, बहुत ज्यादा, बहुत बड़ा किसी, है ना, कि वो बस खाली और सुस्ती से बैठने वाला नहीं, एक प्रकार का उसका मनोभाव भी कुछ वैसा बन जाता है, है ना। तो प्र, प्रतियोगिताओं को जीतने की लहत उसमें होता है, कुछ न कुछ करते ही रहना उसको पसंद है, और वो थोड़ा आक्रामक प्रकृति का होता है। पित्त स्पाइक से आपको पता चल जाएगा, बहुत आक्रामक, बहुत ज्यादा आक्रामक। जो बड़े बड़े जो धावक है, जो खिलाड़ी है, जो आक्रामक स्वभाव वाले हैं, और कुछ लोग तो आतंकवादी प्रवृत्ति के भी हो जाते हैं ऐसे लोग, जिनमें जो बहुत जल्दी आवेश में आ जाते हैं, जिनमें आक्रामक स्वभाव है, विचार है। तो ये भी आपको यहाँ पित्त स्पाइक से महसूस कर सकते हैं। और एक जब यहाँ पर पित्त स्पाइक होगा तो आवेश में आना, किसी चीज को पाने के लिए लगा लो कि उसमें जुनून सा सवार हो जाना, सफलता की ओर उन्मुख होना, मैंने तो जीतना ही है और जब तक जीतेगा नहीं, जब तक जीतूंगा नहीं तब तक मैंने छोड़ना नहीं है। तो ऐसी स्थिति भी, सफलता की ओर उन्मुख हो जाना भी पित्त स्पाइक से आप स्पष्ट यहां पर देख सकते हैं, अंदाज लगा सकते हैं कि इसको पित्त स्पाइक हो रही है। आप जानते हो भैया, कफ जो है वो मंदता का प्रतीक है। उसको कफ का स्वभाव क्या है? वो लसीला है, उसमें गौरवता है, उसमें बंधन है, उसमें उसमें ढीलापन है, उसमें जकड़ देता है, जकड़ाहट उसमें बहुत ज्यादा है। तो फलस्वरूप हृदय में मंद गति वो दे देता है, हृदय में मंद गति वो देता है। अगर आपके हार्ट में कफ का कुछ काम हो रहा है अधिकता के वजह से या मंदता के वजह से, क्योंकि यहां पर अवलंबक कफ निवास करता है। अगर अवलंबक कफ बहुत ज्यादा बढ़ता है या उसमें कोई विकृति आ जाती है तो आपके जो हार्ट बीट है वो थोड़ा मंद पड़ जाता है, आपके हार्ट बीट थोड़ा सा यहां मंद पड़ता है। एक्स्ट्रासिस्टली में क्या हो रहा था, हार्ट बीट चल रहा है, अचानक बीच में कुछ देर तक रुक करके फिर थोड़ा सा तेजी के साथ चलते हुए फिर नॉर्मल होता है। लेकिन कफ स्पाइक में रिदम तो ठीक, रिदम में थोड़ा सा मंदता आ जाती है, वेग में मंदता आ जाती है, ठीक है, क्योंकि कफ यहां जो प्राणवह स्रोतस है, अवलंब कफ प्राणवह स्रोतस में जाकर के अवरोध पैदा करता है। तो फलस्वरूप आप जानते हो प्राणवह स्रोतस इंसान के जीवन में जीवनीय गुणों को देने वाला होता है, जीवन को देने वाला होता है। तो मंद रद गति से इंसान की मौत भी हो सकती है, क्योंकि वह प्राणवह स्रोतस को यहां कफ यानी अवलंब कफ एक तरह से बंधन यानी उसको अव, अवरोध कर रहा है।
और जब हार्ट में कफ बढ़े तो आप जानते हो pericardium में प्रॉब्लम तो डेफिनेटली होना ही है। इस चीज को आप जानते हो, जब pericardium में जब प्रॉब्लम होगी तो सीने में काफी दर्द होगा, तेज चुभन जैसी एक स्थिति होंगे। हार्ट की जो पंपिंग है उसमें भी, उसके दौरान भी दोनों परतों में एक प्रकार का हल्का सा घर्षण सी पैदा हो जाती है। यह जो है दर्द लेटे रहने से ज्यादा होता है और बैठने और आगे झुकने से थोड़ा सा कम होता है। तो कफ ज्यादा भरने से हार्ट में जब कफ बहुत ज्यादा बन जाता है, इन्फेक्शन भी इसका एक कारण हो सकता है। तो ये pericardium में फिर आपको यहाँ दिक्कत दिखेगा। अगर किसी के पेरिका pericardium में डॉक्टर ने कहा प्रॉब्लम है, बस तुरंत समझ लो कि इसके हार्ट में कफ का काम हो रहा है, बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। फिर आप उसी हिसाब से कफ शामक दवाइयों का यहाँ पर चयन कर सकते हैं। तो नाड़ी परीक्षण के साथ साथ आपको ये चीजें भी यहाँ पर समझ में आ रही होगी। फिर तो क्या था दोस्तों, दौरे में घबराहट आना, एक प्रकार के हृदय में आकुंचन जैसे पैदा होना, ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको यहां पर दिखाई देगा। इसमें हार्ट में वृद्धि होना कफ के वजह से होता है, इसमें high cholesterol, और अगर हार्ट में कफ ज्यादा बढ़ता है और कहीं ना कहीं संक्रमित भी होता है तो यहां पर हाई ट्राइग्लिसराइड नाम का समस्या भी आपको दिखाई देगा। जहां खून में अगर यह ट्राइग्लिसराइड यदि बढ़ जाता है तो उसके कारण स्वरूप, उसके फलस्वरूप आपके जो अग्न्याशय है उसमें जो पाचक ग्रंथि, वहां पर एक अग्नि है जिसका नाम है पाचक अग्नि, तो उस पाचक ग्रंथि में संक्रमण हो जाता है और निश्चित है कि जो आपके जो धमनियां हैं वो कड़ी हो जाती है। एक तरह का यहाँ वसा का उत्पादन होता है, इससे आपको स्ट्रोक लगना, दिल का दौरा आना, दिल की बीमारी का एक बड़ा भयानक खतरा यहाँ आपको बढ़ता हुआ महसूस होता है उच्च ट्राइग्लिसराइड में। इसीलिए यहां अगर आपको कफ स्पाइक हो रहा है इस कोने में, तो ये सारी चीजें मंद गति से होने वाली जो प्रॉब्लम है, कफ के बढ़ने से जो समस्या है, उसमें आपको दौरे आना, घबराहट होना, जो है pericardium में प्रॉब्लम होना, हार्ट में मंद गति होना, ये सारी चीजें, कोलेस्ट्रॉल बहुत ज्यादा बढ़ जाना या जो है ट्राइग्लिसराइड जो है बहुत ज्यादा बढ़ जाना, ये सारी चीजें आपको कफ की वृद्धि होने से, हार्ट में कफ की वृद्धि होने से दिखाई देता है। और अगर hypertension हो, क्योंकि उसमें गर्मी बढ़ती है, एक जिद्दी सा स्वभाव होना, उसके विचारों में एक आक्रामकता आ जाता है, तो कहीं ना कहीं आप सोच सकते हो कि इसके हार्ट में पित्त बढ़ रहा होगा, गर्मी बढ़ रही होगी, वो स्पाइक आपको यहाँ पर सेंटर में दिखाई देगा। और अगर उसको एक कभी कभी टेंशन, कभी कभी भय, कभी कभी एक अजीब अजीब सा जैसा एंजाइटी टाइप का कुछ नजर आए, तो आप कह सकते हैं कि आपके जो जो हार्ट है उसमें वायु का स्पाइक आपको बढ़ रहा है। तो इस तरह से दोस्तों हार्ट में होने वाले विविध जो समस्या है, जो रोग है, हम kisi bhi vyakti के पल्स से हम यहाँ पर देख सकते हैं, जान सकते हैं। लेकिन मैं अपने हर वीडियो में, अभी तक चौबीस वीडियो बन चुका है, हर वीडियो में मैं यही बताता हूं कि यह जो बताया गया जो चीजें हैं, यह जो बताया हुआ तमाम जो रोग है, जो समस्या, जिसको मैंने कफ पित्त और वायु के रूप में तीन भाग में मैंने इसको डिवाइड किया, इसको आप किसी रोगी के पल्स में से तभी जब आप तभी आप इसको डिवाइड कर सकते हैं और उसको खुशी से एक कॉन्फिडेंट के साथ आप बता सकते हैं जब आप इसका स्वतंत्र रूप से आप अभ्यास करते हैं। स्वतंत्र रूप से एक कहानी मेरे दिमाग में आ रहा है, अभ्यास से ही आपको सिद्धि मिलेगी। हम कहते हैं भैया सिद्धि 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 क्या चीज होगा, ऊपर वाले भगवान आपके सामने आएंगे आशीर्वाद रूप मुद्रा में ऐसे हाथ को खड़ा करके फिर कहेंगे तथास्तु बेटा आप खुश हो जाओ, आपको सिद्धि मिली। फिर कोई प्रकाश रोशनी आपके सामने आता होगा और फिर आपको पता नहीं कुछ मंत्र मिल जाता होगा। ये सिद्धि का ये ये नहीं है, साधक के सामने ऐसा कभी नहीं होता। ये एक लोगों को समझाने के लिए, बताने के लिए कि आपको आसानी से कोई चीजें समझ में आ जाए, इसीलिए पुराणों में, वेदों में इस तरह से रूपक के रूप में ऐसे कहानियां बनाया हुआ है। बट सिद्धि जो चीज है वो करत करत अभ्यास से ही सिद्धि मिलती है। वो सिद्धि आपको कब मिला आपको पता ही नहीं चलता, लेकिन करते करते आपको एक तरह का मजा जब आने लगे तो समझो वही सिद्धि है। जैसे मैं एक उदाहरण देता हूं, हमारे यहाँ पर मेरे पास तो कुंडली दिखाने के लिए काफी लोग आते हैं। एक बार की बात है, मैं कुंडली देख रहा था, कुंडली देखते देखते मुझे एक व्यक्ति का, एक भाई साहब की कुंडली मैंने देखा और उन्होंने कुछ डेट ऑफ बर्थ बताया और मैंने डेट ऑफ बर्थ लैपटॉप में थोड़ा गलत डाल दिया, क्योंकि मैंने जो सुना वो मैंने डाल दिया। तकरीबन भी आधा घंटे तक मैंने उनको जो जो बोला, बेचारे वो हाँ जी हाँ जी बोलते गए और उनको बहुत आनंद आता रहा कि पंडित जी हाँ आप वाकई में सही बोल रहे हो। मैंने उनके हाँ जी आपके इतने बच्चे थे, आपके ये जमीन है, आपके ये यहाँ पर ये गड़बड़ हुआ, ये हुआ इतने साल में, ये सारी चीजें हम उनको बताते गए और वो हाँ जी हाँ जी बोलता गया। कहता हाँ जी गुरु जी बहुत आनंद आ रहा है, आपने कुंडली बहुत अच्छा देखा, आप क्या करें। तो फिर सब कुछ हो गया, उठ करके निकलने वाले थे तो आ, मुझे कहा कि गुरु जी आप कुंडली बना दो। मैं कहा ठीक है। मैं उनके डेट ऑफ बर्थ नोट कर रहा था, उन्होंने फिर मैंने उनको कहा कि हाँ जी आपका सन इतना है। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं ये नहीं, मेरा सन आप दो साल नीचे आ गए, आप पता नहीं कौन सा था। उन्होंने कहा कि सन थोड़ा गड़बड़ है। तो फिर मैं कहा यार ये गड़बड़ कैसे हो गई कुंडली, मैंने इसका मतलब इसका गड़बड़ कुंडली देख लिया।
गड़बड़ कुंडली का मतलब कि मुझे लगा कि आ, मैंने यार उसका जो है date of birth I think nineteen eighty two का उसका बर्थ था, लेकिन मैंने नाइनटीन एटी फोर मैंने लिख दिया कंप्यूटर में और कुंडली निकल गया और मैंने उसको बोला ठीक भी निकल गया। मैंने उसको जो प्रेडिक्शन किया वो बिल्कुल गलत कहीं नहीं था। वो तो चले गए, उन्होंने कहा कि गुरुजी फिर दोबारा देखिए। मैंने कहा भैया आप दोबारा क्या देखना, आप तो बता ही दिया, मैंने जो बताया वो गलत हुआ तो बताओ। उन्होंने कहा नहीं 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 सही है। फिर फिर वो तो चले गए। फिर मेरे दिमाग में आया कि यार मैंने तो गलत कुंडली देख करके को सही प्रेडिक्शन कैसे कर लिया। तो उस दिन मुझे लगा कि यार वाकई में सिद्धि और साधना से होने वाली सिद्धि यही चीज है, क्योंकि हम तो कुंडली देखते रहते हैं और देखते देखते एक लगा लो कि कोई आदमी आपके सामने आ जाता है, उसको देखते ही आप लगा लो कि पैंसठ परसेंट उसके भविष्य आप उसको पढ़ लेते हो, वहां से कुंडली देखने की जरूरत नहीं पड़ती। फिर वहां पर बीस परसेंट कुंडली के काम होती है, अदरवाइज वो भी आपके सेटिस्फेक्शन के लिए कि हाँ भाई मेरे सामने एक कुंडली है जिसको देख के मैंने इसके भाग्य पढ़ना है। बट वो भाग्य वो बंदा वैसे ही पढ़ लेता है, लेकिन एक आधार एक हो जाता है कि भाई कुंडली सामने है और मैंने देख लिया। तो दोस्तों इसी का नाम है सिद्धि। तो ये जो नाड़ी परीक्षण, आपने कई सारे वीडियो देखे होंगे, आप अगर आप आयुर्वेद के सेक्टर में क्षेत्र में हो तो नाड़ी परीक्षण तो आपने भी कहीं ना कहीं से सुना होगा, सीखा होगा, लेकिन सभी गुरुओं का सिखाने का तरीका और ये सारी चीजें आपको अलग अलग ही मिलेंगे। कोई किस तरह से देख रहा है, कोई किस तरह से देख रहा है, ठीक है ना, कोई किस तरह से देख रहा है, कोई जो है कि हार्ट को किसी जगह से देख रहा है, कोई जो कोलन है कोलन को कहीं और से देख रहा है, ठीक है ना, मिल मिलता ही नहीं है। जैसे कि कोई लोग कहते हैं कि जैसे वायु का जो पांच भेद है, चार एक दो तीन चार दो चार सब सब दोषा को या रख के जो व्यान वायु है पूरा, जब ये पूरा स्पाइक हो तो व्यान वायु होनी चाहिए, ऐसा बोलते। कुछ लोग कहते नहीं नहीं प्राण अपान व्यान समान कह के ये पूरा चार पांच भाग आपको या उंगली में होनी चाहिए, जहां पर पल्सेशन जिस जिस पार्टिकुलर पॉइंट में लगे और वहां पर जो वायु का नाम पहले से नहीं थे उसी का वही उस व्यक्ति में वही दोष उसमें होनी चाहिए। तो ऐसा करके मैंने देखा बहुत सारे लोगों का, लेकिन वो अपने सिद्धांत में वो मस्त है, दूसरों के सिद्धांतों को वो नहीं करते। तो कहने का मतलब ये उनके लिए वो सिद्धि है। मैंने ये चीजें पढ़ा है और इसमें मैं अपना अभ्यास करता हूँ, मेहनत करता हूँ, और ये चीजें मुझे मेरे लिए ज्यादा इफेक्टेड लगता है, ज्यादा लगता है कि भाई हाँ वाकई में ये जो सिद्धांत है वो ठीक है। लेकिन कोई दूसरे गुरु उसको कोई दूसरा सिद्धांत के ऊपर वो काम करते तो उनको वहां पर लगता है। तो मैंने आपको बताया कि साधना और सिद्धि इसी का ही नाम है। यहां से मैं देख रहा हूं और वहां से वो देख रहे हैं।
तो दोस्तों आज मुझे दीजिए विदा। ये सारे थ्योरी को आप नोट करिए। उसके बाद हार्ट के जो पल्स जो पल्सेशन है उसमें तीन भाग करके इसको रोगी के यहाँ पर देखने का प्रयास करिए। आप उन हॉस्पिटल में जाइए जहाँ पर हार्ट के मरीज ज़्यादा आते हैं, तो आपको पहले पहले इसको आइडेंटिफाई करने में, हार्ट के विषय में पल्सेशन को जानने में आपको ज़्यादा महसूस होगा। जैसे जैसे मैं कोई वीडियो बनाऊं तो तुरंत आपको चाहिए कि आप उस हॉस्पिटल में जाए। अगर मैंने कोलन के लिए बनाया तो आपको उस हॉस्पिटल में जानी चाहिए जहां पर उसके अक्सर मरीज आते हैं। अगर मैंने अगर मैं डायबिटीज से रिलेटेड कोई वीडियो बनाऊं तो आपको वहां जानी चाहिए जहां डायबिटीज के ज्यादा मरीज आते हैं। देखो भैया, ये सारी चीजें करोगे तो आपको आनंद आएगा, अदरवाइज तो फिर, क्योंकि ये सारी जो चीजें हैं थ्योरी में कुछ नहीं रखा हुआ है। ये थ्योरी को रखो, उसके बाद रोगी में जाकर के इसको देखो और आप अपना निचोड़ निकालो और अपना सिद्धांत आप जिसको आपने समझा, जिसको जो आपने जिसको आइडेंटिफाई किया कि ये जो चीज मुझे वहां पर लग रहा है और वाकई में सही है, फिर उसको नोट बनाओ और उसके बाद अपना काम शुरू करो, तो आपको आपका जो लाइफ है बहुत अच्छा चलेगा। आप फिर यहां से आप वास्तव में नाड़ी परीक्षण करने वाले फिर आप कहलाओगे। तो आज दीजिए विदा, जय श्री राम।